नमस्कार वेलकम टू माई यूट्यूब चैनल ट्रेवल विद दिवासित भारती आज हम पहुंचे हुए हैं तारा पीठ के महाज मसान में तारा पीठ में मा तारा के उग्र रूप को दर्साया गया है खोपड़ी की माला, मा की निकली हुई जीब, चार भुजाओं बाली मा तारा भक्तों को काफी प्रिय है मा तारा के परमभक्त बामा खेपा ने यहां सिध्धी प्राप्त की थी यही वज़ह है कि से सिध्धी पीठ भी कहते हैं ऐसी मैनता है कि मा तारा का साक्षा दर्सन बामा खेपा को हुआ था बामा खेपा द्वारका नदी किनारेस मसान में मा की साधना में लीन रहते थे अगल बगल के गाउं के लोग बिमारियों तथा अपनी संकटों को लेकर बामा खेपा से मिलने आते थे बामा खेपा उनकी समझ्चाओं का निराकरन करते थे और तब से यहाँ लोगों के पहुँचने का सिलसिला सुरू हुआ जो आज भी जारी है मा के दर्बार में हजरी देने वालों की लंबी कतार लगती है लोग यहाँ बिविन परदेसों से आते हैं पूजन के अलावे हवन का भी आज़न मंदिर परिसर में किया जाता है मा के मंदिर में मनोकामना लेकर पहुचने वाले स्रत धालों की मनोकामना मा तरह पूरी करती है हमारे साथ यहाँ साधू संत महत्मा बैठे हुए हैं जो लगातार तरह पीट में साधना में लीन रहते हैं हम इन से जानेंगे भामा खेपा का यह साधन स्थल है भामा खेपा ने साधना से यहीं पर अपना प्राप्ति किया था मोक्ष की प्राप्ति किया था जाइन जानतें इसके बारे में यहां पर किया है उगाज के पास समादी है उछा पार मां का चरन है सब फञाम करते धूब बती जलाते मंबती जलाते हैं माह के पाई हिएाँ चोड़के कहीं पर स茶्दना पर अपने किया है उनका घर है आट्राा ग्सार में मुझा पर मुंडी असन का किया हुआ है वह एह पर पर सिध्धि लाब किया है बाबा अभी भी इस महासमसान में अमवस्था में महापूजा जीत होती है क्या है उसके बारे में अपके पास उसके बार में मा का जो ही है अमवस्था में बली होता है और सब जगा में सब काली मंदिर में अमवस्था में पूजा ज्यादा धूल एक बात बाबा ये सुनने मे कि लोग चीटा में बैटके तपश्या करते हैं मुशा ना करते हैं यह क्या है और लोग जो है काला डेइस valid is the can tell करता है तरापीट का महासमसान तंत्र साधना का केंदर है यहाँ पर तंत्रिक साधू तथा अग्होरों का वास है महासमसान में अमाविष्या तथा चतुरदसी में विशेश पूजा का आजन किया जाता है अगहोर चतुर्दसी में चीता में बैठकर अगहोर पूजा करते हैं माइनता है कि जब तक तरापीट के महासमसान में लास नहीं पहुचता है तब तक मातारा की पूजा प्रारंब नहीं होती है उत्तरवाहिनी द्वारका नदी के किनारे महासमसान में बामाख्यपा का समाधी स्थल है यहां सरद्धालों बामाख्यपा की पूजा अर्चना करते हैं मातरा के चरनों की छाब भी महासमसान में मौजूद है आज भी इस महासमसान में अलोकिक सक्तियां विराजमान है तारापीट का नाम था पहले चंडीपूर गेराम तारापीट नहीं था तारापीट का नाम पहले था चंडीपूर गेराम चंडीपूर में तंतरपीट होता है था यहां श्रीयाल अभी यहां पर बेटा है साप बेट आदमा अभी तक है रात को बारा बज़े के बाद माहीं मासन में घूंता है मा ये तारापीट महसान में घुनता है अभी तक कोई बोले ना बोले दीन का अलम जितना आला होता है अलमें कुछ नहीं देखा दिता है अंदकार होगा तो सब अगोर का खेला होता है मा तारादेवी तो अगोर का देखता है कि यह रोज एक नएक लास यहां पहुंचना है जब तक लास नहीं पहुँच पी है तब तक मा का भोग नहीं लगता है यह आज से नहीं शुरू से चला आ रहा है और हम आपको अग्रह करेंगे कि आज हम ने आपको पूरे तारापीट का दर्सन कराया और हम आपसे अग्रह करेंगे, कि आप अगर इधर आएं तो तारापीट जरुर पहुंचे, आप तारापीट आएं, मा का दर्सन करें, महासमसान में गुमें और अगर मेरा ये वीडियो आपको अच्छा लगे तो क्रिपया इसे लाइक करें कॉमेंट करें और मेरे चैनल ट्रवेल विद देवासेश बार्ती को सब्सक्राइब करें